आपके स्कूल में कक्षा एक में जिन जिन बच्चों ने एडमिशन ले चुके हैं या फिर एडमिशन आप लोगों ने दे दिया है, अब उन बच्चों को आप लोगों को UDISE प्लस पोर्टल के ऊपर कक्षा एक में न्यू एडमिशन में एंट्री आप लोगों को करनी होगी। यानी कि जिन बच्चों को आप लोगों ने कक्षा एक में एडमिशन दिया है उन्हीं बच्चों को आप लोग UDISE प्लस पोर्टल पर भी कक्षा एक में एडमिशन देना है। यानी कि UDISE प्लस पोर्टल पर कक्षा एक में उन सभी विद्यार्थियों की आप लोगों को ऑनलाइन एंट्री करनी है। तो आज की वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोग किस प्रकार से कक्षा एक में जो नए बच्चे का एडमिशन हुआ है इनकी आप लोग एंट्री कर सकते हैं। इससे पहले यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि UDISE पोर्टल से संबंधित आगे आने वाले जो भी ऑनलाइन ऑफलाइन अपडेट है उसकी जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। तो इसके लिए सबसे पहले आप लोगों को UDISE प्लस पोर्टल के ऊपर स्टूडेंट वाले मॉड्यूल्स पर अपनी स्कूल की आईडी और पासवर्ड डालकर लॉगिन हो जाना है। लॉगिन हो जाने के बाद में आप लोगों को स्कूल डैशबोर्ड वाले ऑप्शन में आना है और यहाँ पर आप लोगों को जब कक्षा एक लिखी हुई होगी तो यहाँ पर कक्षा एक जहाँ पर लिखी हुई होगी उसके आगे यहाँ पर देखिए एक स्टूडेंट वाला ऑप्शन आप लोगों को यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा। तो यहाँ पर आप लोगों को सिंपली एड स्टूडेंट वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में इस तरह का पेज आपके सामने यहाँ पर ओपन हो जाता है। अब यहाँ पर आप लोगों को स्टूडेंट की कुछ जानकारी आप लोगों को फिलअप करनी है। सबसे पहले आप लोगों को स्टूडेंट का नाम लिखना है। ध्यान में रखना, जैसा आप लोग स्कूल में रिकॉर्ड लिख रहे हैं उसी तरह से UDISE पोर्टल पर भी वही रिकॉर्ड आप लोगों को रखना है। जैसे जो भी स्कूल में आप लोगों ने नाम लिखा है वही बच्चे का नाम आपको UDISE पोर्टल पर भी रखना है। उसके बाद में उस बच्चे का यहाँ पर जेंडर सेलेक्ट कर लीजिएगा, मेल या फीमेल है। उसके बाद में यहाँ पर आप लोग डेट ऑफ बर्थ लिख देनी है आप लोग। उसके बाद में स्टूडेंट स्टेट कोड, यदि आप लोगों के पास में स्टूडेंट स्टेट कोड है तो आपको डालना है, वरना उसको खाली छोड़ दीजिए क्योंकि ये ऑप्शनल है। उसके बाद में यहाँ पर मदर नेम लिखना है। उसके बाद में यहाँ पर फादर्स नेम आप लोगों को लिख देना है, जो कि उस बच्चे के आधार कार्ड या फिर जन्म प्रमाण पत्र में जो भी है वो आप लोग उसके हिसाब से लिख दीजिएगा। उसके बाद गार्जियन नेम में आप लोग उसके पिताजी का नाम लिख सकते हैं। और उसके बाद में आधार नंबर ऑफ स्टूडेंट, अब आपको यहाँ पर बच्चे के जो आधार कार्ड नंबर है वो आधार कार्ड नंबर आप लोगों को यहाँ पर लिखना है। मान लीजिए अभी तक किसी बच्चे के आधार कार्ड नहीं बना हुआ है तो आप लोगों को यहाँ पर nine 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 लिख देना है, यानी कि बारह बार नौ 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 आप लोगों को लिख देना। उसके बाद में यहाँ पर देखिए name of student as per in Aadhaar card, यानी कि बच्चे के पास में यदि आधार कार्ड है तो जो बच्चे के आधार कार्ड में नाम लिखा हुआ वो को वो नाम आप लोगों को यहाँ पर इस वाले कॉलम में आप लोगों को लिखना है। ये सारी जानकारी आप लोगों को भर देने के बाद में आपको सिंपली सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो ये जो अभी तक आप लोगों ने जो एंट्री करी है वो सेव हो जाएगी। सेव होने के बाद में इस तरह का एक मैसेज आपके सामने शो हो जाएगा। ये आप लोगों को कंफर्म करने के लिए कहेगा कि विद्यार्थी की class name, father's name, mother's name और डेट ऑफ बर्थ, इन सभी पर आप लोगों को यहाँ पर चेकबॉक्स दिखाई दे रहा होगा। इस चेकबॉक्स पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद में आप लोग एक बार पूरी डिटेल एक बार मैच कर लीजिएगा, क्योंकि यदि एक बार यदि आप लोगों ने कंफर्म कर दिया है तो उसके बाद में ये डिटेल एडिट नहीं होगी। यदि कुछ करेक्शन करना है तो आप लोग उसको कैंसिल कर कर वापस से करेक्शन कर सकते हैं। और यदि सारी जानकारी बिल्कुल सही है तो आप लोगों को सिंपली यहाँ पर कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप लोग कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपके सामने दो ऑप्शन और ओपन हो जाएंगे, ऐड न्यू स्टूडेंट का फिर या फिर go to new entry list.
तो यदि आप लोग और भी दूसरे बच्चे को एडमिशन करना चाह रहे हैं कक्षा एक में, तो आप लोगों को सिंपली ऐड न्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। और यदि आप लोग एंट्री नहीं करना चाह रहे तो आप लोग लिस्ट देखना चाहते हैं कि उस बच्चे का नाम जुड़ा है कि नहीं जुड़ा है, तो आप लोगों को go to new entry list पर क्लिक करना होगा। अब आप लोगों ने सारे बच्चों की एंट्री कर ली है। अब सारे बच्चों की एंट्री करने के बाद में आप लोगों को एक काम और करना है, फिर से आप लोगों को अपने स्कूल डैशबोर्ड के अंदर आना है और कक्षा एक में जिन बच्चों की आप लोगों ने एंट्री करी है वो यहाँ पर आप लोगों को एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा व्यू एंड मैनेज वाला ऑप्शन। देखिए ऊपर तो एड स्टूडेंट का है, नीचे व्यू एंड मैनेज वाला ऑप्शन है, तो आपको सिंपली व्यू एंड मैनेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो अभी तक आप लोगों ने जितने भी बच्चों की एंट्री करी कक्षा एक में, उन सभी बच्चों की लिस्ट आपके सामने आ जाएगी। अब आप लोगों को क्या करना है, इन बच्चों की जी पी, ई पी और एफ ई प्रोफाइल आप लोगों को अपडेट करनी है। जैसे कि हम लोग किसी दूसरी कक्षा की जी पी, ई पी और एफ ई जो प्रोफाइल अपडेट करते हैं, उसी तरह से कक्षा एक में जिन बच्चों ने नया एंट्री नया एडमिशन लिया है उन बच्चों की आप लोगों को ये जो तीनों प्रोफाइल है, इन तीनों प्रोफाइल को कंप्लीट करना है। तो इस प्रकार से आप लोग कक्षा एक में नए बच्चों को एडमिशन दे सकते हैं। और एडमिशन देने के बाद में आप लोगों को जी पी, ई पी और एफ पी वाला जो ऑप्शन है, जो प्रोफाइल है, उसको भी आप लोगों को अपडेट करना ज़रूरी है। तो यदि वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा और यदि आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि UDISE पोर्टल से संबंधित आगे आने वाले जो भी ऑनलाइन अपडेट है उसकी जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे।